सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे NDA NA second 2024 वाले बैच के बारे में। आपके दोस्तों Online Form कब आने वाले हैं, नोटिफिकेशन कब तक जारी होगा, Age Limit क्या रहेगा, आपका एग्जाम कब तक होने वाला है, Eligibility Criteria क्या रहेगा, ये सभी जानकारी शॉर्ट में हम आपको देंगे। आप इस वीडियो को पूरा देखना। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो बातें कर लेते हैं एनडीए सेकेंड 2024 वाले बैच का नोटिफिकेशन कब आने वाला है। दोस्तों देखा जाए तो आपका नोटिफिकेशन बहुत जल्द आने वाला है और इसी महीने में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। दोस्तों 15 मई को आपका नोटिफिकेशन डिक्लेयर किया जाएगा यूपीएससी की तरफ से। कंफर्म अपडेट हम आपको दे रहे हैं, तैयार हो जाइए। NDA NA का जो नोटिफिकेशन आएगा सेकंड का 15 मई को आने वाला है और 15 मई से आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना होगा। सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है। मेल फीमेल बहुत दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो हम आपको बता रहे हैं अभी तब से नहीं बता रहे हैं दोस्तों, आपको बता दें यूपीएससी ने एक साल पहले कैलेंडर जारी कर दिया है कब क्या होने वाला है। जैसे कि क्लियरली आप देख सकते हैं NDA and NA examination second 2024 वाले बैच का जो दोस्तों नोटिफिकेशन आएगा 15 मई को आएगा, ठीक है। 15 मई को डिक्लेयर किया जाएगा और 15 मई से आप अप्लाई कर पाएंगे। इसकी लास्ट डेट दोस्तों 4 जून रहने वाली है। 4 जून तक आप अप्लाई कर सकते हैं और आपकी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है 1 सितंबर को। दोस्तों इस बार आपका एग्ज़ाम होगा एनडीए सेकंड का, तो आप तैयारी में लग जाइए। कंफर्म हो चुका है 1 सितंबर 2024 को संडे को आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। इतनी बात आप क्लियर समझ चुके हो। अब आगे बात करते हैं हम आपकी Age Limit के बारे में। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपकी एज क्या होना चाहिए, सबसे मेन बात है, इसके बिना तो कुछ भी नहीं है। यदि आपकी एज नहीं होगी तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए 2 जनवरी 2006 से लेके, ध्यान दीजिए दोस्तों, 2 जनवरी 2006 से लेके 1 जनवरी 2009 के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। यदि आपका Age Limit इस क्राइटेरिया के बीच है तो आप अप्लाई कर पाओगे। तो मिला लीजिए, 2 जनवरी 2006 से पहले के नहीं होने चाहिए, 1 जनवरी 2009 के बाद के नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर दोस्तों एनडीए में अप्लाई करने के लिए आपकी एज होना चाहिए साढ़े सोलह साल से लेके साढ़े उन्नीस साल के बीच। कमेंट करके बताओ कि आपकी एज कितना, उम्र कितना। यदि इतनी एज है तो अप्लाई कर सकते हैं। साढ़े सोलह से लेकर दोस्तों साढ़े उन्नीस साल के बीच आपका एज होना चाहिए। अब आगे बात करते हैं दोस्तों हम आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। अप्लाई करने के लिए आपकी पढ़ाई क्या होना चाहिए, तो ध्यानपूर्वक आप इस वीडियो को देखिए। दोस्तों हर एक बैच में 400 पोस्ट के तकरीबन दोस्तों वैकेंसी होती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो होती है दोस्तों वो होती है आर्मी में, तकरीबन 208 210 के तकरीबन दोस्तों आर्मी में वैकेंसी आती हैं, पोस्ट होती हैं। और हम आपको बता दें उसके बाद होती हैं एयरफोर्स में 110 120 के आसपास, ठीक है। Then उसके बाद नेवी में होती हैं, then उसके बाद एनए में होती है, नेवल एकेडमी में। तो जिसमें भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यदि आप आर्मी के लिए अप्लाई करोगे तो आप टेन प्लस टू पास होने चाहिए, ठीक है, या पेयरिंग होने चाहिए। और आपने बारहवीं किसी विषय से किया हो, any stream, arts, commerce, biology या पीसीएम, आपने किसी भी सब्जेक्ट से किया हो, आप आर्मी के लिए योग्य हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इतनी बात आप क्लियर समझ चुके हो। और यदि आप नेवी, एयरफोर्स या एनए के लिए अप्लाई करोगे तो टेन प्लस टू पास होने चाहिए या पेयरिंग होने चाहिए। आप बारहवीं क्लास में अप्लाई कर सकते हैं और आपने बारहवीं कंप्लीट कर लिया, आप भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो Age Limit हमने आपको बता दी है, आपका Age Limit दोस्तों उतना ही होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं एनडीए सेकंड के लिए, ठीक है। तो आप बारहवीं पास होने चाहिए, अपेयरिंग होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन सुनो दोस्तों, बारहवीं क्लास में दोस्तों पीएम होना कंपलसरी है, मैथ और फिजिक्स सब्जेक्ट होंगे तभी आप नेवी, एयरफोर्स या एनए के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। साइंस सब्जेक्ट होना जरूरी है दोस्तों, कंपलसरी है, जैसे क्लियर ही आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों आप सभी पोस्ट के लिए योग्य हैं, अप्लाई कर सकते हैं यदि साइंस सब्जेक्ट होगा बारहवीं क्लास में, या आप दोस्तों आप ट्वेल्थ कर रहे हो, ठीक है, ये बात आप समझ चुके हो दोस्तों। और आपके पास ट्वेल्थ क्लास में कॉमर्स, बायोलॉजी है दोस्तों या साइंस सब्जेक्ट है तो आप आर्मी के लिए योग्य हैं, अप्लाई कर सकते हैं, या आपने आर्ट्स से किया हो, ठीक है, तो केवल आर्मी के लिए आप अप्लाई कर पाओगे। और बारहवीं दोस्तों आपने साइंस सब्जेक्ट से की है, मैथ और फिजिक्स सब्जेक्ट हैं, तो आप सभी पोस्ट के लिए योग्य हैं, अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज ज़रूरी नहीं है कि आपके ज़्यादा परसेंटेज है तभी अप्लाई कर पाओगे, केवल पास होने चाहिए दोस्तों, बारहवीं या अपेयरिंग होने चाहिए अप्लाई करने के लिए। एनए में दोस्तों केवल मेल ही अप्लाई कर सकते हैं, बाकी सभी में दोस्तों मेल फीमेल वो दोनों अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। सही पोस्ट में हम आपको बता चुके हैं। कुल मिलाकर दोस्तों चार सौ पोस्ट होंगी। नोटिफिकेशन आएगा आपका पंद्रह मई को। जब नोटिफिकेशन आएगा हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे, ठीक है, किस प्रकार आपको अप्लाई करना होगा वीडियो बना देंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए अप्लाई करने के लिए। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। तो ऑलमोस्ट सभी जानकारी हमने आपको दे दी है। पंद्रह मई से आप अप्लाई कर सकते हैं एनडीए के लिए। सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फॉर्म की फ़ीस है, मेल फीमेल वो दोनों अप्लाई कर पाएंगे। और चार जून इसका लास्ट डेट रहने वाला है। किस प्रकार अप्लाई करना होगा वीडियो बनाते रहेंगे, पल पल की जानकारी देते रहेंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना। एक सितंबर को दोस्तों आपका एग्जाम होने वाला है NDA NA का। एक सितंबर दो हज़ार चौबीस को आपका एग्जाम है, संडे को एक ही दिन आपका एग्जाम होगा। तो ऑलमोस्ट सभी जानकारी हमने आपको दे दिया है। उम्र आपका दोस्तों साढ़े सोलह से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच होना चाहिए। कमेंट जरूर करना दोस्तों आपका एज कितना है, ठीक है, हम आपका रिप्लाई देंगे। तो सभी जानकारी ऑलमोस्ट हमने शॉर्ट में समझा दिया है। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और पल पल की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। Jai Hind, Jai Bharat.